bulandshahr हिंसा पर सियासत में उबाल आ गया है। समाजवादी पार्टी ने मुख्यमंत्री योगी पर हमला करते हुए उत्तर प्रदेश में जंगल राज का आरोप लगाया। समाजवादी पार्टी ने घटना के आरोपियों पर कार्रवाई नहीं करने को लेकर भी मुख्यमंत्री पर निशाना साधा। समाजवादी पार्टी ने कहा कि मुआवजा पाने वाले लोग ही पुलिस को निशाना बना रहे हैं।
bulandshahr की घटना में शामिल कौन लोग हैं? भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के लोग, बजरंग दल के लोग, विश्व हिंदू परिषद के लोग, आरएसएस के लोग, यही लोग तो लगातार गौ माता के नाम पर भगवा अंगोछा डाल के लगातार दंगे कौन कर रहा है, किसने मारा पुलिस को, तो वो चेहरे तो सामने आ गए। और पत्थरबाजी करते लोगों पर कौन मेहरबान है? सरकार मेहरबान है। जिसको मुआवजा दिया है वो पुलिस को मार रहा है, पत्थर से मार रहा है, पुलिस पर हमला कर रहा है। तो ये योगी सरकार का जंगल राज है।
देखिए, वहाँ पर तो अब आज जिस पुलिस अधिकारी को मारा है वो तो सभी अखबार यही कह रहे हैं कि बजरंग दल के लोगों ने मारा है। तो ये बात सीधी है कि भैया कानूनी व्यवस्था यहाँ पे चलनी नहीं चाहिए और योगी जी की सरकार जो है वो वहाँ पर प्रोटेक्शन के पीछे लगी हुई है। राष्ट्रपति जो है वो कुछ करने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ जब अधिकारी को मारा जाता है तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ी गंभीर बात है।
इधर बीजेपी नेता जगदम्बिका पाल ने सरकार का बचाव किया और कहा कि आरोपियों की गिरफ्तारी की कोशिशें तेज कर दी गई हैं।
bulandshahr की घटना बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। उसमें त्वरित कार्रवाई की गई है। 6 लोगों की गिरफ्तारियां भी हो गई हैं और स्वयं कहीं न कहीं वो एक गहरे षड्यंत्र का है, क्योंकि इस बात को प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री ने भी कहा, डीजी पुलिस ने भी कहा। उसके लिए एसआईटी की एक उच्च स्तरीय जांच बना दी गई है।
bulandshahr का एक बड़ा मामला है। बहुत ही उच्च स्तर पर बहुत ही वरिष्ठ अधिकारी की अगुवाई में एसआईटी जांच कर रही है। जांच की रिपोर्ट जल्द से जल्द आ जाएगी और उसकी जानकारी दी जाएगी। साजिश करने वाले हैं या बलवा करने वाले हैं या उत्तर प्रदेश का माहौल ख़राब करने वाले हैं, ये सब का सब सामने आ जाएगा। अभी किसी संगठन का नाम लिया जाना मेरे हिसाब से जल्दीबाजी है। अभी तो जांच होने देनी चाहिए और जांच को बहुत जल्द से जल्द पूरा करने का निर्देश।